Star Utsav के popular daily soap Sapna Babul ka Bidaai में जैसे कि हमने आपको पहले ही बताया था कि Sadhna के जाने के बाद सीरियल में जहां सात साल का लीप आ चुका है, वहीं तमन्ना और खुशी भी सात साल की हो चुकी हैं। साथ ही कुछ नए किरदारों की एंट्री भी हुई है। Ragini किचन में Sadhna की बरसी पर भोज तैयार कर रही है, तभी वहां टैमी, खुशी और Aalekh आते हैं। टैमी कहती है कि मम्मा पापा केक लेकर आ रहे होंगे ना। Ragini इस बात पर शांत हो जाती है। जैसे कि हमने आपको बताया था कि Ranvir भी अब नहीं है, जिसके बाद गुड्डी Ragini से कहती है कि भाभी साहब को फ़ोन करके बुला लीजिए, जिस पर Ragini कहती है कि कोई ज़रूरत नहीं है। कौशल्या निवास में सब मंदिर जाने की तैयारी कर रहे हैं। शर्मा फैमिली, Rajvansh फैमिली मंदिर पहुंचते हैं। Aalekh प्रकाश चंद से पूछता है कि मामा जी ये Sadhna आज आएगी ना? वो कहते हैं कि हाँ बेटा, उसका काम खत्म हो गया तो वो ज़रूर आएगी। पूजा के बाद प्रकाश चंद Ragini से कहते हैं कि दामाद जी ने हर चीज़ का ख्याल रखा है। Ragini कहती है कि चले बाबूजी, तमन्ना वेट कर रही होगी। सब बर्थडे के लिए Rajvansh हाउस जाते हैं। बाद में वहाँ Ragini के दूसरे हस्बैंड अनमोल की एंट्री होती है, पर Ragini के बिहेवियर से पता चल रहा है कि वो इस शादी से खुश नहीं है। Ragini अपने रूम में जाती है, वहाँ Ranvir की फ़ोटो देखकर वो दुखी होती है। तब अनमोल वहाँ आता है और Ragini से सॉरी बोलता है। Ragini कहती है कि बिना मेरी इजाज़त के आपने मुझे अपने साथ डांस करने पर मजबूर क्यों किया? अनमोल कहता है कि तमन्ना चाहती थी इसलिए। तब Ragini कहती है कि आपको तो सोचना चाहिए कि हमारे रिश्ते की एक सीमा है। तब अनमोल कहता है नीचे केक कटिंग के लिए सब आपका वेट कर रहे हैं। अनमोल के जाने के बाद Ragini Ranvir की फ़ोटो देखकर कहती है कि I am sorry Ranveer, पता नहीं कब मैं अपने पूरे परिवार को खुश रख पाऊंगी। जिसके बाद सब पार्टी सेलिब्रेट करते हैं। वसु Ragini को तमन्ना का गिफ्ट देती है और वो भी अनमोल से नाराज़ है। वसु अनमोल से कहती है कि तुमने जो तमन्ना के लिए किया वो हमारी नज़र में बच्ची को बिगाड़ना है। जिस पर अनमोल कहता है कि जो कॉन्ट्रैक्ट हमारे बीच में है मिसेस Rajvansh, उसमें ये तो सब कहीं नहीं मेंशन है। तब वसु कहती है कि तुम्हारी सच्चाई हमें अच्छे से पता है। तब अनमोल कहता है कि Ragini का एक भी दिन ऐसा नहीं गुजरा जब आपने उसे एहसास न दिलाया हो कि मुझसे शादी करके उसने कितना बड़ा अपराध किया है। वसु कहती है कि जब जब हम तुम्हें देखते हैं तब तब हमें यह एहसास होता है कि Ranvir नहीं रहा और तुम हमारे लिए कभी Ranvir नहीं बन सकते। सो गाइज, आप लोग कितने एक्साइटेड हैं आने वाले एपिसोड्स के लिए, हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। ऐसे ही वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को और साथ में जो बेल आइकन है उसको भी ऑल पर करिएगा ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। Bidaai के बाकी वीडियोस आप आई बटन पर देख सकते हैं, अगर वो आपने अभी तक नहीं देखे हैं तो। आप मुझे सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ भी मैं काफ़ी सारे वीडियोज़ डालती रहती हूँ। अब मैं मिलती हूँ आप लोगों से अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye and take care.